How to fix screen flickering problem in any Samsung M series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Screen Flickering Problem को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर आपका स्क्रीन जो है यहाँ पर फ्लिकर कर रहा है, ठीक है, वीडियो को अंत तक देखें, मैं आपको दोस्तों कंप्लीट सॉल्यूशन यहाँ पे बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली फिक्स्ड हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन फ्लिकर करने का बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं और इसके रिलेटेड पे दोस्तों मैं आपको काफ़ी सारे सॉल्यूशन भी बताने वाला हूँ। तो आप दोस्तों वीडियो को देखते हुए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिल सके। और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या है, स्क्रीन अगर आपका फ्लिकर कर रहा है तो डिवाइस का जो कैश है उनको क्लियर करें, ठीक है। आपके स्टोरेज आप चेक कर सकते हैं, करप्टेड फाइल्स वगैरह दोस्तों आप यहाँ पे चेक कीजिए। अगर कोई फाइल्स करप्टेड है तो उन फाइल्स को डिलीट कीजिए, ठीक है। और अगर आपके मोबाइल पे कोई बैड एप्लीकेशन है तो उनको डिलीट कीजिए, अपना स्टोरेज को थोड़ा सा फ्री अप कीजिए और मोबाइल से कैश को क्लीन कीजिए। कैश डेटा क्लीन कर सकते हैं आप क्लीन मास्टर के मदद से। और साथ ही साथ दोस्तों आप सेटिंग पर जाके यहाँ पर अपना डिस्प्ले को सेलेक्ट करें और उसके बाद अपना ब्राइटनेस को, ठीक है, चेक करें। एडेप्टिव ब्राइटनेस जो है आपका ये डिसेबल होना चाहिए। और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे बैक करें एंड then दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए और चेक करके देखिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। एडेप्टिव ब्राइटनेस को ऑफ करना है, करप्टेड डेटा को डिलीट करना है, ठीक है, और कैश को क्लियर करना है अपने मोबाइल से, स्पेस वगैरह चेक करना है, स्पेस फुल है तो स्पेस को थोड़ा सा क्लीन कीजिए। कोई भी बैड एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल कर रखा है, ठीक है, अननोन वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ एप्लीकेशन उनको डिलीट करना है, अनयूज एप्लीकेशन को डिलीट करना है एंड then आपको मोबाइल रिस्टार्ट करना है। उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपको दोस्तों जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पर, डेवलपर ऑप्शन को यहाँ पे इनेबल करें, ठीक है। डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करने के बाद दोस्तों आपको सर्च करना है शो सरफेस। तो आइए हम इसको सर्च कर लेते हैं। तो थोड़ा सा और नीचे जाएंगे, नीचे पे हमें मिल जाएगा ड्राइंग के अंदर पे शो सरफेस अपडेट, ठीक है। अगर दोस्तों ये चीज़ यहाँ पे ऑन है तो इसको बंद कर देना है, ठीक है। शो सरफेस अपडेट्स इसको बंद कर देना है। और उसके बाद दोस्तों एक और ऑप्शन आपको सर्च करना है जो कि डिसेबल एच डब्ल्यू ओवरले। तो आइए हम उसको भी सर्च करते हैं।
तो यहाँ पे ऑप्शन कहाँ पे मिलेगा, थोड़ा सा नीचे और चेक करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सेटिंग ख़त्म हो चुका है, ठीक है। तो हम दोस्तों दोबारा से सर्च करेंगे डिसेबल एच डब्ल्यू। तो डिसेबल का ऑप्शन सर्च कर लेते हैं, डिसेबल ये नहीं है, ओके। तो यहाँ पे मिल चुका है हमें डिसेबल एच डब्ल्यू ओवरलेस। तो इस सेटिंग को आपको इनेबल कर देना है, ठीक है। इस सेटिंग को इनेबल करने के बाद दोस्तों आप चेक करके देखें, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो इतना सॉल्यूशन करने के बाद दोस्तों अगर सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर उसके बाद भी दोस्तों प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या करना है, सेफ मोड पे अपने मोबाइल को रिबूट करना है, ठीक है। कैसे, अपने पावर बटन पे क्लिक कीजिए, ठीक है, प्रेस करके रखिए। जब आपको पावर ऑफ का बटन दिखेगा तो पावर ऑफ के बटन पे भी आपको प्रेस करके रखना है, ठीक है, दबा के रखना है पावर ऑफ में। और यह हो गया आपका सेफ मोड। तो ग्रीन बटन पे क्लिक करें और मोबाइल आपका चला जाएगा सेफ मोड पे, ठीक है। सेफ मोड पे जाने के बाद आपका मोबाइल रिस्टार्ट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम रहेगा तो वो फिक्स हो जाएगा। तो इस तरीके से Screen Flickering Problem सॉल्व कर सकते हैं। अगर दोस्तों मान ले इसके बाद भी नहीं हुआ प्रॉब्लम सॉल्व तो क्या करना है, तो दोस्तों सेटिंग पर जाइए, स्क्रॉल डाउन कीजिए, सॉफ्टवेयर अपडेट पर क्लिक करते हुए मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट करके देखिए। इस तरीके का जो प्रॉब्लम रहते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद भी फिक्स हो जाते हैं, ठीक है। कई बार दोस्तों ऐसा रिजल्ट सामने आया है कि आ, सारे सॉल्यूशन जो है काम नहीं किया, लास्ट में जाके आ, जब हम सॉफ्टवेयर को अपडेट करते हैं तब हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। तो आप भी दोस्तों ये चीज़ को फॉलो अप करके देख सकते हैं। लेकिन क्या होता है कभी-कभी सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद भी फिक्स होने के नाम नहीं लेते। तो आप जाइए जनरल मैनेजमेंट पे, उसके बाद रीसेट पर क्लिक करें, फैक्ट्री डेटा रीसेट पर क्लिक करके इरेज पर यहाँ पे मिल जाएगा आपको रीसेट बटन। रीसेट पर क्लिक कीजिए, मोबाइल पासवर्ड दीजिए और आपका मोबाइल रीसेट हो जाएगा और उसके बाद सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। लेकिन रीसेट करने से क्या होता है आपको पता होगा, पूरा मोबाइल का डेटा डिलीट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। और दोस्तों ये चीज़ आप तभी कर सकते हैं जब आपके स्क्रीन पे कोई भी डैमेज नहीं है, ठीक है। आपके स्क्रीन यहाँ पे कोई भी डैमेज नहीं हुआ है और आपका जो मोबाइल है वो कहीं भी फॉल डाउन नहीं हुआ है, फिर भी अपने आप ही ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप मेरा दिया हुआ सॉल्यूशन फॉलो कर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए आपने कहीं पर ड्रॉप कर दिया अपना मोबाइल को, ठीक है, बहुत ही ज़ोर से, या फिर स्क्रीन क्रैक है, तब आपको स्क्रीन फ्लिकरिंग का इशू हो रहा है, तब दोस्तों आपको किसी भी टेक्नीशियन की मदद ले लेना होगा, तब जाके सॉल्व होगा ये प्रॉब्लम। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.